नमस्कार विद्यार्थियों, मैं वंदना। आज हम आपको जो पाठ पढ़ाने वाले हैं उसका नाम है मेहनत का फल। इस पाठ में हमें मेहनत करने से किस प्रकार उसका फल प्राप्त होता है, यह एक छोटे से कहानी के द्वारा बताया गया है। आइए पाठ की शुरुआत करते हैं। दो दोस्त थे, संजय और मनोज। दोनों बेरोजगार थे। बेरोजगार अर्थात बेकार। अर्थ है, संजय और मोहन दोनों अच्छे दोस्त थे, परंतु दोनों के पास कुछ काम करने के लिए नहीं था। वे गरीब थे, उनके पास कुछ पैसे भी न थे कि वे अपना व्यवसाय कर सकें। उन्होंने अपने परिचित गुरुजी से अपनी परेशानी बताई और कहा, गुरुजी हमें कुछ रुपए दीजिए जिससे हम कुछ काम धंधा शुरू कर सकें। परिचित अर्थात जान पहचान वाले। अर्थ, संजय और मनोज दोनों परेशान थे। एक दिन उन्होंने अपने गुरुजी से अपनी सारी परेशानी बताई और उनसे मदद मांगते हुए कहा कि यदि आप कुछ रुपए दे देंगे तो हम कुछ काम धंधा शुरू कर सकेंगे। गुरुजी ने दोनों दोस्तों को एक एक हजार रुपए दिए। साथ ही यह कहा, एक साल के अंदर तुम्हें इन रुपयों को लौटाना होगा। दोनों ने गुरुजी की बात मान ली। अर्थ, गुरुजी ने दोनों की बात सुनकर उनको एक एक हजार रुपए दे दिया और कहा, यह एक हजार एक साल के अंदर लौटाना होगा। दोनों दोस्त गुरुजी की बात मानकर पैसे ले लेते हैं। फिर वे रुपए लेकर चल पड़े। रास्ते में संजय ने कहा, हमें इन रुपयों से कोई अच्छा काम शुरू करना चाहिए। पर मनोज ने कहा, नहीं, अब हम कुछ दिन अच्छे स्थानों पर घूमने जाएंगे, मौज करेंगे। मौज अर्थात आनंद। अर्थ, दोनों दोस्त गुरुजी से पैसे लेकर चल दिए। चलते चलते ही रास्ते में संजय ने मनोज से कहा कि हमें गुरुजी से लिए गए रुपयों का।